बट गया है, आप लोग का भी रह गया है। आप लोग से पूछना भी था कि आप लोग को मिला है कि नहीं मिला है। नहीं मिला है ना? मिल जाएगा। लाइव है। जोहार दोस्तों, आज की क्लास से हम लोग एक नया विषय शुरू कर रहे हैं <laughs> और ये है झारखंड का इतिहास। ठीक है ठीक है। और आप लोग हो सकता है कि पहले से आप लोग झारखंड के बारे में जानते होंगे, लेकिन अगर जो नए स्टूडेंट है जिनको कुछ भी पता नहीं है झारखंड के बारे में, तो आप लोग इस इतिहास को पढ़ने के बाद काफी कुछ जानकारी होगी। यदि जेपीएससी की बात की जाए तो प्रीलिम्स के पेपर वन में झारखंड के इतिहास से पाँच प्रश्न आएँगे। अगर जेएसएससी की बात की जाए सीजीएल की या फिर एसआई की, तो यहाँ से लगभग पाँच से दस क्वेश्चन होंगे जो झारखंड के इतिहास से आएँगे। और यहाँ पर आपको पढ़ना क्या क्या है, इसमें इसको हम लोग तीन भागों में बांटेंगे, झारखंड के इतिहास को तीन भाग में। जैसे कि भारत के इतिहास को कैसे तीन भाग में बांटते हैं, प्राचीन भारत का इतिहास, मध्यकालीन भारत का इतिहास, आधुनिक भारत का इतिहास। वैसे ही हम लोग झारखंड के इतिहास को भी तीन भागों में बांटेंगे। एक होगा प्राचीन झारखंड का इतिहास, दूसरा होगा मध्यकालीन झारखंड का इतिहास और चौथा तीसरा होगा आधुनिक झारखंड का इतिहास। तो इसको तीन भागों में हम लोग बांटते हुए इसको हम लोग लेकर के चलेंगे। प्राचीन झारखंड के इतिहास में आपको कहाँ से कहाँ तक पढ़ना है ये भी हम लोग जाने। देखिए, इतिहास विषय ऐसा विषय होता है कि जब तक आपको इसकी सीमा के बारे में पता नहीं होगा ना, तब तक ये लगेगा कि ना तो इसका कोई और छोर है, अनंत लगेगा, लगेगा कि विशाल, बहुत बड़ा लगता है कि कितना बड़ा ये विषय है ना, मतलब पता ही नहीं कब कितना पहले का चीज पढ़ना है और अब तक का चीज पढ़ना है, बहुत बड़ा सिलेबस है, इतना सारा चीज पढ़ना है। तो ऐसा नहीं, आपको जब पता चल जाएगा कि कितनी चीजों को पढ़ना है तो ये आपको आसान लगना शुरू हो जाएगा। प्राचीन झारखंड के इतिहास में आप उतनी ही चीजों को पढ़ेंगे जो कि केवल झारखंड से संबंधित है, कुछ और भी दूसरा चीज आपको यहाँ नहीं पढ़ने है। दूसरा चीज आप पढ़ेंगे जब इतिहास में, भारत के इतिहास में आपको अविनाश सर जो है वो आपके क्लासेस लेते हैं। झारखंड से रिलेटेड जो भी टॉपिक होगा वही हम आपका कराने वाले हैं। अब नहीं तो ऐसे भारत के इतिहास में देखिए गुप्त काल हो गया, मौर्य काल हो गया या शुंग वंश हो गए, तो कितना बड़ा बड़ा ये चैप्टर है और उसको हम लोग यहाँ नहीं करेंगे, बहुत आसान हो जाएगा इसलिए क्योंकि बहुत ही छोटा सिलेबस है इसका, लेकिन बहुत ही धैर्य रखना होगा। शुरुआत में तो काफी अच्छा लगने वाला है, लेकिन धीरे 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 थोड़ा सा बोरिंग हो जाएगा। कोशिश यही रहेगा कि आप बोर ना हो, इतिहास को बहुत अच्छे तरीके से पढ़िए। और ये विषय यूँ ही नहीं है, ऐसा नहीं है कि आपको ऐसा लगे कि ये पता नहीं घटा था कि नहीं घटा था, हुआ था कि नहीं हुआ था, ऐसा नहीं, यूँ ही कुछ भी नहीं है, सही में ये घटनाएँ घटी थी। हाँ, और उस घटनाओं को सब हम लोग अब एक एक करके जानते हैं। देखिए, इतिहास के बारे में आपको जानकारी कैसे मिलती है?
कुछ हम लोग ऐसे उस समय के मिले हुए जो सामान होते हैं, उससे हम लोगों को इतिहास के बारे में जानकारी मिलती है। तो जब से सबसे शुरुआत में जो हम लोगों को जानकारी हुई थी तो उस समय में जो पत्थरों के बने हुए जो औज़ार होते थे, उससे हम लोगों को जानकारी मिली कि उस काल में किस तरीके के लोग औज़ार बनाते थे, हथियार बनाते थे, कैसा इनका रहन सहन औजारों के आधार पे। तो उसको हम लोग पाषाण काल में अलग अलग भाग में बांटे हैं। तो तीन भाग आपको पढ़ना है, पूर्व पाषाण काल, मध्य पाषाण काल और नौ पाषाण काल। तो उस समय जो औज़ार हथियार बन रहे थे, उनकी आकार, उनका बनावट और उसके आधार पे उसको हम लोग अलग अलग भाग में बांटे। तो उस समय में जो सामान हम लोगों को मिला, उससे हम लोगों को उसके समय के इतिहास के बारे में जानकारी मिलती है। दूसरी जानकारी हम लोग को कैसे मिलती है? कुछ साहित्यिक स्रोत, जैसे कुछ लिख दिया गया, जैसे वेद वेद है, वेद से हम लोग कितना कुछ जानकारी मिलता है, जैसे ऋग्वेद है, सामवेद, अथर्ववेद, यजुर्वेद, ये सबसे हम लोग को बहुत कुछ जानकारी मिलता है। लिखित में पुराण हो गया, ऐसे करके बहुत सारा चीज़ जिससे हम लोग लिखित साक्ष्य है, जिससे हम लोग को उस समय की जानकारी मिल रही है। कुछ ऐसे यात्री आए जो विदेश से आए भारत में, जब वो भारत भ्रमण किए तो उनको भारत के बारे में जानकारी मिला, अलग अलग जगह के बारे में उन्होंने अपने यात्रा वृत्तांत में लिखा, तो उससे भी हम लोगों को बहुत कुछ जानकारी मिली। उस समय के बहुत सारे अवशेष जैसे जो मिट्टी में दब गए हैं, टीला के नीचे हम लोगों को मिले, या जो उस समय के अवशेष मिले उससे हम लोग को बहुत कुछ जानकारी मिलती है। झारखंड की भी में इतिहास जो है, इसकी भी जानकारी हम लोगों को कुछ इसी तरीके से मिली है। बहुत सारा पुरातात्विक अवशेष हम लोगों को मिला। पर पुरातात्विक अवशेष पता है आप लोगों को क्या होता है? गुड इवनिंग आप सभी को, जितने भी आप लोग ऑनलाइन है। आज से ये पहला बैच शुरू हो रहा है झारखंड जीके का, और प्रतिदिन आप लोगों को ये क्लास आपको यही पाँच से छह बजे, यानी कि साढ़े पाँच में कोशिश करूँगी शुरू करने की, और साढ़े छह तक ये क्लासेस आप लोग के चलेंगे। प्रतिदिन आप लोग इसी समय पर आ जाइएगा, ये लाइव क्लास होगा, आप लोग लाइव जुड़ेंगे और लाइव पढ़ेंगे। और ऑफलाइन जिनको करना है, आप सभी यहाँ तीन बजे से यहाँ के क्लासेस आज से आ जाइएगा, नया बैच तीन से छह का स्टार्ट हो रहा है। अब हम लोग कुछ लिखित ये कुछ ऐसे चीजें जो कि आपका भूगोल विषय का एक भाग है, जैसे कि भौगर्भिक इतिहास। हमारा भूगर्भ का जो इतिहास रहा वो कब का है? भूगर्भ हमारे भूमि का जो इतिहास है, भूमि के नीचे जो घटनाएँ, जो हम लोग का पृथ्वी बना, पृथ्वी बनने का जो इतिहास है, जितना पुराना पृथ्वी बनने का इतिहास है ना, उतना ही पुराना हमारा झारखंड का इतिहास है। ऐसा नहीं है कि झारखंड नया बना हुआ कोई चीज है, जब पृथ्वी बना था तभी झारखंड बन गया होगा। तो उस समय की जो चट्टाने हैं, उस काल की जो चट्टाने हैं, यहाँ भी झारखंड में भी मिलती है। तो हम लोग जब भूगोल में इसको पूरा डिटेल में पढ़ेंगे, यहाँ हम लोग इतिहास के बारे में जानकारी लेते हैं। और शुरू कहाँ से करेंगे, तो हम लोग शुरू करते हैं पाषाण काल से, ठीक है। पाषाण काल से हम लोग इसको शुरू करते हैं।
देखिए, प्रागैतिहासिक काल, जब हम लोगों को कुछ साक्ष्य मिलना शुरू हो गया और उसके आधार पे हम लोग इस काल को बांटे, इसको चार भाग में बांटा गया है। कौन कौन सा भाग है? तो सबसे पहले आप पढ़ेंगे आज की क्लास में पूरा पाषाण काल, फिर इसके तुरंत बाद आपको पढ़ना है मध्य पाषाण काल, फिर इसके बाद आप जानेंगे नौ पाषाण काल और फिर इसके बारे में पढ़ेंगे हम लोग धातु युग के बारे में। आप सब आंसर कीजिएगा कि वो कौन सी धातु है जिसको सबसे पहले हम लोग उसकी जानकारी हुई। कौन सी धातु की जानकारी हुई? जी बिल्कुल, तांबा की जानकारी हुई। तो ताम्र युग से लेकर के तांबा की जानकारी हुई, फिर उसके बाद कांस्य युग आया। कांसा कौन कौन से धातु को मिला करके बनाया जाता था? तांबा और टीन को मिला करके कांसा बनाया जाता था। तो कांस्य युग के बारे में भी जानेंगे। और पता है सिंधु घाटी की सभ्यता जो है वो कांस्य युगीन सभ्यता कहलाती है। कांसे की बनी हुई मूर्तियां और भी बहुत सारी चीजें हम लोग को मिली हैं उस समय सिंधु घाटी सभ्यता की। और उसके बाद लौह युग के बारे में भी हम लोग पढ़ेंगे, कहाँ कहाँ से हम लोगों को लौह युग के साक्ष्य मिले हैं। तो लोहा का जानकारी हम लोग को कब से मिला? वैदिक काल से, उत्तर ऋग्वैदिक काल के अंत में उत्तर वैदिक काल की शुरुआत में हम लोग को लोहे की जानकारी हुई। वैदिक पीरियड का खास बात यही था ना कि उस समय हम लोग को लोहे का जानकारी हुआ। और जब लोहे का जानकारी हुआ तो हमारे समाज में एक बहुत बड़ी क्रांति आ गई। पता है, हल के फाल अब लोहे के बनने लगे। लोहा बहुत कठोर धातु होता है ना, अब उससे हम लोग बहुत गहराई में मिट्टी का कोड़ाई करना शुरू करें। गहरा में मिट्टी का कोड़ाई होना शुरू हुआ तो जड़ जो था वो ज्यादा नीचे तक गया और फसल जो था उसमें बहुत बड़ा एक मतलब कृषि के क्षेत्र में बहुत बड़ी क्रांति हो गई। और दूसरा की साम्राज्य का विस्तार भी होना शुरू हो गया, बहुत बड़ा औजार हथियार ये सब बनना शुरू, बहुत मतलब डिस्ट्रॉइंग डिस, मतलब डिस्ट्रॉय करने वाला ऐसा हथियार था, तो वो भी बनने लगा लोहे का। तो लोहे का आना एक बहुत बड़ी क्रांति थी हमारे भारत में, लोहे के बारे में जानकारी। तो इन सब के बारे में लेकिन हम लोग पढ़ना क्या है, केवल झारखंड से रिलेटेड। इस वाले भाग को हम लोग खत्म करेंगे, फिर उसके बाद हम लोग चलेंगे जो धार्मिक युग आया, जैसे कि बौद्ध काल, जैन धर्म, बौद्ध धर्म, जैन धर्म, तो इसका भी प्रचार प्रसार यहाँ पर हुआ झारखंड में। तो कौन कौन सा क्षेत्र इस धर्म से संबंधित है उसको भी हम लोग पढ़ेंगे। सिर्फ उतना ही पढ़ना है, ये नहीं पढ़ना है कि महावीर का जन्म कहाँ हुआ, मृत्यु कहाँ हुई, ज्ञान की प्राप्ति कहाँ हुई, उन्होंने उपदेश कहाँ दिया, या फिर ये सब कुछ हम लोगों को नहीं पढ़ना है। हम लोगों को उतना ही चीजों को जानना है जो झारखंड से रिलेटेड। हाँ, बाकी की और भी चीजें हम लोग वहाँ थोड़ा बहुत जानकारी ले लेंगे। अगर आपको बारे, बुद्ध के बारे में, महावीर के बारे में कोई जानकारी नहीं है तो हम लोग उसकी भी जानकारी लेंगे थोड़ी बहुत, लेकिन आधार क्या है, केवल झारखंड के बारे में जानकारी, ठीक है ना।
चलिए, अब हम लोग इसके बारे में जानते हैं कि इसके बाद हम लोग को क्या पढ़ना है। बौद्ध धर्म, जैन धर्म के बाद हम लोग क्या पढ़ेंगे? तो इसके बाद हम लोग जानेंगे मौर्य काल के बारे में। लेकिन मौर्य के पहले भी एक काल था, किसका? नंद वंश का था। तो नंद वंश के समय में झारखंड से संबंधित जानकारी, मौर्य काल से संबंधित झारखंड से संबंधित जानकारी, फिर मौर्योत्तर काल और फिर गुप्त काल और फिर गुप्तोत्तर काल। यहाँ तक हम लोग पढ़ेंगे प्राचीन झारखंड के इतिहास में, ठीक है। इस बीच में आपको एक और टॉपिक पढ़ना है, झारखंड का नाम। तो झारखंड का नाम अलग अलग समय में अलग अलग नाम था। यहाँ से क्वेश्चन, एक ना एक क्वेश्चन आपके एग्जाम में जरूर आएगा। याद कराने का जिम्मेदारी मेरा, समझाने का जिम्मेदारी मेरा, बस आप लोगों को रिवीजन एक बार घर जाकर के जो पढ़ रहे हैं एक बार घर जाकर के भी पढ़ लीजिएगा और फिर दूसरे दिन आइएगा, थोड़ा एक्स्ट्रा पढ़ के आइएगा, जो आपको कंटेंट दे देंगे, पीडीएफ इसका आपको हम लोग दे देंगे और इसको आप पढ़ के आइएगा। तो इससे क्या होगा, फिर दोबारा आपको कभी पढ़ने का जरूरत नहीं होगा, एकदम अच्छे से याद हो जाएगा। पूरा पाषाण काल, नौ पाषाण, मध्य पाषाण और नौ पाषाण। देखिए, जब पूरा पाषाण काल हो रहा था तो उस समय में मानव कहाँ रहते थे? मानव गुफाओं में रहते थे, ठीक है, गुफा में रहते थे मानव। और मानव करते क्या थे? तो खाद्य संग्राहक थे, खाना को इकट्ठा करके वो खाते थे, खाद्य उत्पादक नहीं थे, उत्पादन नहीं कर पाते थे। और शिकारी थे, शिकार पर ये आश्रित थे, शिकार करते थे अपने भोजन उसको मतलब शिकार से। ये प्रागैतिहासिक काल का आरंभिक काल है, पूरा पाषाण काल। इस काल में मानवों का अभ्युदय हो चुका था, मानव आ चुके थे। आरंभिक मानव कहाँ रहते थे? गुफाओं में रहते थे। अब झारखंड में पूरा पाषाण काल की जानकारी हम लोग को कहाँ कहाँ से मिलती है, कहाँ से पता चला कि इसके अवशेष हम लोग को मिले? पूरा पाषाण काल की जानकारी जो है किन किन क्षेत्रों से हम लोगों को मिली? तो सिंहभूम का क्षेत्र यहाँ से, हजारीबाग। तो झारखंड में जो सिंहभूम जहां जहां लिखता है ना, तो ये तीनों जगह को ले लेता है, सरायकेला खरसावां, पश्चिमी सिंहभूम और पूर्वी सिंहभूम। तो सिंहभूम के क्षेत्र में आपको मिला है पूरा पाषाण काल के अवशेष, हजारीबाग, और यही याद करने वाला चीज है, ठीक है। पर आपसे झारखंड से रिलेटेड यही चीज आपको कहाँ से अवशेष मिला है। दूसरा है हजारीबाग, हजारीबाग यहाँ है ना, हजारीबाग से मिला है। तीसरा बोकारो, हजारीबाग के इधर यहाँ पर बोकारो आपको मिलेगा, बोकारो से, रांची से, ठीक, इसके नीचे क्या है, रांची। फिर दामोदर घाटी, जो दामोदर नदी की जो घाटी है उस घाटी से भी हम लोग को पूरा पाषाण काल से के अवशेष मिले हैं। फिर देवघर, और इन स्थानों से पूरा पाषाणकालीन औजार हम लोगों को प्राप्त हुए हैं। औजार किस चीज से बनाए जाते थे? तो ये पत्थरों के बने हुए औजार थे, पत्थर से बनते थे। अब ये पूरा पाषाण काल के अंत तक मानव क्या थे? चित्र बनाना सीख गए थे, चित्र ये बनाने लगे थे। मूर्ति बनाना भी ये सीख रहे थे, मूर्तियाँ भी बनाना सीख रहे थे, लेकिन चित्र बनाना इनको आता था। और कैसे पता चला? तो हम लोगों को झारखंड में एक हजारीबाग जिला है, पता है ना आप लोगों को? तो हजारीबाग जिला को हजारों, हजार बागों का शहर के नाम से भी जाना जाता है। यहाँ एक जगह है जिसको क्या कहते हैं? इसको। गुड इवनिंग मैम, आज से ही झारखंड हिस्ट्री स्टार्ट किए हैं। आप बिल्कुल आज से ही क्लास स्टार्ट करी हूँ। ये पहला क्लास है झारखंड के इतिहास का। आप पूछ रहे हो कि एसआई की वैकेंसी कब आएगी? ये केवल आप नहीं पूछ रहे हैं, ये पूरा झारखंड पूछ रहा है। और ये कब आएगी, ये यक्ष प्रश्न है और इसका जवाब अभी फिलहाल किसी के पास नहीं है कि वैकेंसी कब आएगी। चलिए अब हम लोग जानते हैं हजारीबाग जिला के इसको नामक स्थान से एक बड़ा पत्थर मिला है और उस बड़े पत्थर पर आदि मानव के द्वारा निर्मित शैलचित्र दीर्घा, विशाल खुला सूर्य मंदिर और गुफाएँ पाई गई हैं। अशोक अशोक इधर आओ जल्दी। हाँ डेली क्लास होगा। हजारीबाग जिले के इसको से एक पत्थर के बड़े खंड पर आदि मानव के द्वारा निर्मित चित्र शैल चित्र दीर्घा। आपसे क्वेश्चन यहीं से पूछेगा कि पूरा पाषाण काल के अवशेष जो हैं, एक यूट्यूब अपना मेरा फोन लेकर के आओ, उसमें सर्च करो इसको हजारीबाग, इसको शैल चित्र दीर्घा, यहाँ पर उसका फोटो लगा दो, दिखा देते हैं सबको कि कैसा है वो जो हजारीबाग से मिला है चित्र, आदि मानव के द्वारा बनाया गया है और ये पूरा पाषाण काल का चित्र है। देखिए उतना पुराना चित्र अभी भी ये हमारे पास उपलब्ध है। तो एक पत्थर के बड़े खंड पर आदि मानव के द्वारा निर्मित चित्र शैल चित्र दीर्घा, विशाल खुला सूर्य मंदिर और गुफाएँ पाई गई हैं। याद रखिएगा ना इस चीज को, क्या क्या मिला है। चलिए बताइए क्या क्या मिला है। आदि मानव के द्वारा शैल चित्र दीर्घा, शैल चित्र दीर्घा, शैल मतलब क्या होता है? पत्थर, चित्र का तो चित्र, दीर्घा मतलब क्या होता है? नहीं, एक सीरीज मतलब दीर्घा मतलब एक जगह पे कई चित्र हैं, शैल चित्र दीर्घा। विशाल खुला सूर्य मंदिर और गुफाएँ मिली हैं। और शैल चित्र दीर्घा मतलब कि उस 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 ग्रुप में कौन कौन से चित्र हैं, शैल पे चित्र का दीर्घा मतलब ग्रुप मिला है। अब उस ग्रुप में कौन कौन से चित्र हैं? अंतरिक्ष यान का। सोचिए उस समय में कल्पना है अंतरिक्ष यान का। हा? ये तो डिस्चार्ज हो जाएगा जैसे ही इस पे काम शुरू करोगे। एक और फोन है ना, हाँ वो ले आओ। एक मिनट, इसको इसको तुम चेक करो ना, इसको है, इसको इसको गुफा इमेज।
जल्दी करो, हम लाइव है ना, टाइम लगेगा। हजारीबाग। हम्म। इसको यहाँ लगा देना। शैल चित्र दीर्घा में अंतरिक्ष यान, नक्षत्र मंडल, भूल भुलैया जैसी आकृति मिली है। कुछ भूल भुलैया जैसा, नक्षत्र मंडल और फिर क्या मिला है? अंतरिक्ष यान। इस सब के चित्र मिले हैं हम लोगों को। किस काल के मिले हैं? पूरा पाषाण काल। भूलिएगा नहीं ना एकदम, किसी कीमत पे नहीं भूलिएगा ना। हाँ, भूल जाइएगा। बहुत सिंपल सा चीज है, पूरा पाषाण काल, ये याद रहेगा। कहाँ पे इसका साक्ष्य मिला? हजारीबाग में। इसको से शैल चित्र दीर्घा में किसके किसके चित्र मिले हैं? नक्षत्र मंडल, भूल भुलैया और अंतरिक्ष यान, इसके चित्र मिले हैं। और कुछ गुफाएं मिली हैं उस काल की, तो इसको से मिला है हजारीबाग से। और काल कौन सा है? पूरा पाषाण का। इस समय के जो औजार बनते थे ना, वो पत्थरों से बनते थे और बड़े बेडौल होते थे, मतलब कुछ ऐसा नहीं, नुकीला नहीं होगा, हैंडल नहीं बना रहेगा उसमें, और बहुत अजीब तरह का बेढब जैसा उस समय बनता था। उसी के आकार के आधार पे अलग अलग, जैसे मध्य पाषाण काल आया, इसके बाद कौन सा काल आया? मध्य पाषाण काल। तो मध्य पाषाण काल में क्या हो रहा था? अब लोग जो है ना कृषि करना सीख रहे थे, और आग का आविष्कार पूरा पाषाण में होने हो गया था, लेकिन कृषि करना सीख रहे थे किस समय में? ये मध्य पाषाण काल आया। इस समय में लोग खेती करना सीख रहे थे। जलवायु में बहुत बड़ा बदलाव आ रहा था, जलवायु परिवर्तन। अब लोग यहाँ के जो मानव थे, आदि मानव, अब देख रहे थे कि एक बीज गिरा कहीं पर, और वो धीरे धीरे कुछ दिन के बाद देखे करिए तो बढ़ रहा है, और उसमें जो दाने आ रहे हैं वो खाने लायक हैं, इसको हम लोग खाते हैं तो हम लोग बीमार नहीं पड़ते हैं, और इसको खाया जा सकता है। तो फिर उसको सीख रहे थे कि अब कृषि कैसे करनी है, खेती कैसे करना। तो ये काल था, ये मध्य पाषाण काल। और इसी समय में ये पशुपालन करना भी सीख रहे थे। अब पशुओं को पालते कैसे थे? अपने आसपास की चीजों पर बहुत बारीकी से ये नजर रख रहे थे। वहां जो जानवर थे उस पर भी ये लोग नजर रख रहे हैं, किस कौन सा जानवर हिंसक है, जो ऐसा जानवर जो कि अटैक नहीं कर रहा है, जान नहीं ले रहा है, वैसे जानवर जो जिसको हम लोग पालतू बना सकते हैं, वो खाना क्या खाते हैं, उनको जो खाना खाते हैं वैसे खाना आहार के रूप में उनको दिया जा रहा था, और उनको आकर्षित करके उनको अपने पास बुलाया जाता था और उनको झुंड में इकट्ठे में उनको रखा जाता था और उनकी रक्षा की जाती थी। और उनके द्वारा या तो मांस की जरूरत होती थी उसका भरपाई किया, दूध का जरूरत होता था दूध का इस्तेमाल किया जा रहा था। तो ये पशुपालन करना सीख रहे थे, ये यही काल था। ये मध्य एक और बहुत बड़ा बदलाव आ रहा था, और वो बदलाव क्या था कि इस समय में जो मानव थे आ, वो औज़ार जो बना रहे थे, अब उसकी आकार जो थी वो पूरा पाषाण काल से की अपेक्षा अब छोटी होने लगी थी। वो अब नुकीले होने शुरू हो गए थे। अब उसमें थोड़े हैंडल भी लगने शुरू हो गए थे। तो ये जो बदलाव आया, इस बदलाव कब आया था? ये मध्य पाषाण काल के समय में आया था। अब मध्य पाषाण काल के अवशेष कहाँ कहाँ से मिलते हैं, अब उसको हम लोग जानेंगे। उधर नहीं आएगा ना? कहाँ रखे फ़ोटो? हमको फ़ोटो चाहिए। अब कैसे करोगे वो देखोगे। इतना छोटा। पीडीएफ में लगा के देखो, दो उसको अटैच करके। अभी लगाओ उसको, हम दिखा देना बाद में। पीडीएफ में उसको लगा करके दो यहाँ पर अटैच करके। कोई पीडीएफ में उसको डाल करके दो। और वहाँ का गुफा भी है बहुत सारा। गुफा का भी फ़ोटो लगा देना उसमें। मेरा क्लास लगा दो। ऐसे करोगे। चलिए। जितना फ़ोटो है ना इसको का, वो सारा को एक पीडीएफ में डालो। और भी फ़ोटो बहुत सारा होगा। ठीक है? गुफा का भी फ़ोटो होगा वहाँ का। सबको एक में डाल करके यहाँ पर अटैच करके देना। अब हम लोग मध्य पाषाण काल के बारे में जानेंगे। ये जो मध्य पाषाण काल था, इसका विशेषता ये था कि मानव जो थे, अब वो गुफा से निकल करके, अब वो बाहर निकले। अब ये क्या करते थे? स्थानांतरित होने लगे और पत्थर से बने हुए जो औज़ार थे, इनका साइज़ जो था, अब वो छोटा होना शुरू हो गया। मानव पशुपालन करना, मछली पालन करना, कृषि करना और घर बनाने के कार्य में अब जुड़ गए। अब ये काम करना ये शुरू कर दिए थे। ये काल था कौन सा? मध्य पाषाण काल का। झारखंड में मध्य पाषाण काल के अवशेष कहाँ कहाँ से प्राप्त हुए हैं? तो देखिए, धनबाद से। झारखंड में आप लोग जान रहे हैं कि धनबाद किस तरफ़ है? हम्म? जान रहे हैं ना, इधर होगा धनबाद, है ना? किसके साथ सीमा लगा रहा है? पश्चिम बंगाल के साथ सीमा लगाता है। तो धनबाद से आपको यहाँ के अवशेष मिल रहे हैं, दुमका से। दुमका कहाँ है? यहाँ दुमका से मिल रहे हैं। सिंहभूम से इस क्षेत्र से मिलेंगे, पलामू से। पलामू कहाँ है? यहाँ पर है। रांची से मिलेगा तो रांची कहाँ है? यहाँ है। यहाँ से हम लोगों को मध्य पाषाण काल के अवशेष मिल रहे हैं और बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट कुछ खास यहाँ पर नहीं है। अब आगे हम लोग बढ़ते हैं नौ पाषाण काल। बहुत इंपॉर्टेंट इसलिए क्योंकि असुर जनजाति जो है ना, सबसे पहले हम लोगों को अगर असुर जनजाति के बारे में पता चलता है, इसी काल से पता चलता है, नौ पाषाण काल से।
यही समय से। अब नौ पाषाण काल कब से कब तक का? छह हज़ार ईसा पूर्व से लेकर के चार हज़ार अलग अलग जगह पर अलग अलग आपको जानकारी मिलेगी। ऐसे हम लोग एनसीईआरटी के जो काल हैं उसको ही हम लोग मानते हैं, जो जो सही है। इसकी विशेषता क्या है? तो आग का आविष्कार ये तो पहले हो चुका था, ये मध्य नौ पाषाण काल में नहीं हुआ था, ये पहले ही हो चुका था। लेकिन और कृषि की भी शुरुआत तो मध्य पाषाण में हो गई थी, लेकिन उन्नत होना शुरू हो गया था नौपाषाण। इतना ज़्यादा कि अब लोग जो है ना अस्थाई जीवन जीना शुरू कर दे, एक जगह पर रहना शुरू कर दे। पहले क्या था, खाना बदोस्त है, आज यहाँ कल वहाँ कल वहाँ, जिधर मान लीजिए कि एक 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 तरफ़ यहाँ पे अब जैसे मानव है, अक्सर नदी घाटी में ये ज़्यादा इनका निवास, जहाँ जंगल थे, क्योंकि खाद्य संग्रह थे ना, जंगलों से खाद को चुनकर, खाद्य को चुनकर के खाना, दूसरा कि यहाँ पे जो पशु हैं उन पक्षी हैं उनको मार करके खाना, ये इनका काम था। लेकिन धीरे धीरे जब ये कृषि करना सीख गए तो अब कहीं कुछ नहीं तो पाँच महीना छह महीना तो एक जगह तो आपको रहना पड़ेगा, तब ना आप उस फ़सल को उपजाएँगे, उसका फ़सल। और कुछ बीज ये लोग छोड़ देते थे जो कि अगले फ़सल के लिए बीज, उसी बीज को डाल करके दूसरा फ़सल ये बोते थे। तो ऐसे में अब अस्थाई जीवन जीना ये सीख रहे थे। यहाँ तक समझ में आया ना? कोई दिक्कत नहीं है। औज़ार निर्माण में अब सुधार हुआ नौपाषाण काल में। अब क्या था कि मिट्टी के बर्तन भी बनाए जाने लगे, गाँव बसने लगे और झारखंड में असुर जनजाति का आगमन भी इसी समय में हुआ है। नौपाषाण काल के साक्ष्य आपको कहाँ से मिलेंगे? लोहरदगा, रांची और सिंहभूम से, तीन जगहों से, लोहरदगा, रांची और सिंहभूम। इस समय के जो औज़ार थे बहुत पैने, तीक्ष्ण और उसमें पॉलिश किए हुए थे औज़ार जो थे। इसका भी बस पाँच मिनट का समय दीजिएगा, उसका भी चित्र हम दिखा देते हैं सबके। अवश्य आप लोग कभी यहाँ गए हैं, क्या बोलते हैं, किसी म्यूजियम वगैरह में कभी भी नहीं? वो इच्छा शक्ति होना चाहिए। यहाँ भी तो म्यूजियम है ना, रांची में म्यूजियम है, रांची में म्यूजियम है, रांची में म्यूजियम है, साइंस म्यूजियम है ना यहाँ पे, साइंस म्यूजियम है। वहाँ भी जाने के बाद ये सब कुछ आपको देखने मिल जाएगा। म्यूजियम बहुत ज़रूरी है स्टूडेंट को जाना, और वहाँ जाने के बाद तो हमको बहुत अच्छा लगता है। अभी पिछली बार हम गए थे बिहार में, बहुत साल से है, हमको लगता है कि 2016 के बाद से बिहार में ही है, 2016, 17, 18, लेकिन वहाँ पे एक नया म्यूजियम बना, बिहार म्यूजियम उसको कहते हैं। हम बेटा से कभी भी पूछते थे, वो गया था बेटा तो कभी कैसा है बिहार म्यूजियम, बोर हो जाओगी, बोर हो जाओगी, ऐसे बोल रहा था। पिछली बार जब सर लोग गए थे, वो सब वहाँ पर जब पहुँचे बिहार म्यूजियम, इतना जानकारी वहाँ से निकलने का इच्छा नहीं हो रहा, इतनी जानकारी वहाँ पर, जानकारी का खान होता है और जो सच्चाई दिखती है सब कुछ, ये सब चीज जो आप पढ़ रहे हैं वो सब कुछ वहाँ देख रहे होते हैं, सब कुछ उस समय के अवशेष, वो सब कुछ, वो एकदम सब कुछ दिख रहा होता है, सब रखा रहता है म्यूजियम में ही। तो आ, बहुत कुछ जानकारी होता है इतिहास के बारे में तो और भी बहुत ज़्यादा।
अब हम लोग जानेंगे धातु काल के बारे में। तो तीन भाग बताए इसका, तांबा, कांसा और लोहा। ये तीन के बारे में हम लोग जानते हैं। इस धातु काल की विशेषता थी कि धातु का प्रारंभ, धातु का उपयोग अब हम लोग आरंभ कर दिए थे। ऑफलाइन क्लास साथ में चल रहा है क्या? जी बिल्कुल रोशन कुमार जी। क्लास कितने बजे से स्टार्ट हुआ है? साढ़े सवा पाँच से डेली क्लास होता है। हाँ बिल्कुल। संग्रहालय जी। चलिए अब हम लोग जानेंगे पत्थर के साथ साथ तांबे का प्रयोग हो रहा था और ये केंद्र था सिंहभूम। सिंहभूम में एक जगह है जहां से हम लोग को तांबा मिलता है। कौन सा जगह है? घाटशिला, बिल्कुल सही है, एकदम इस नाम को याद रखना है। तो पूर्वी सिंहभूम में है ये घाटशिला। जैसे ये झारखंड है, झारखंड का ये कौन सा एरिया है? ये पूर्वी सिंहभूम है। और इस पूर्वी सिंहभूम में एक जगह है जिसको घाटशिला के नाम से जाना जाता है। और आपको पता है ये जो घाटशिला है यहाँ पर तांबा खनिज मिलता है और तांबे का प्रयोग हम लोग सबसे पहले किए थे। सबसे जान, पहले जानकारी अगर जिस धातु की हुई थी वो तांबा थी। तो लेकिन ऐसा नहीं था कि जब ताम्र युग आया तो उस समय में पत्थरों के औजार जो थे वो नहीं बनते थे, दोनों बनते थे, पत्थरों के भी औजार बन रहे थे लेकिन और तांबे के भी औजार बन रहे थे इस धातु युग में। धातु काल के तीन भाग। ताम्र युग के बारे में सबसे पहले हम लोग जानते हैं कि झारखंड में कुछ जनजातियां थी जो इस काम में लगी हुई थी, धातु के औजार बना रहे थे, तांबे के औजार बना रहे थे। अब वो कौन कौन सी जनजातियां हैं? तो असुर, बिरजिया, बिरहोर, ये तीन जनजातियां जो थी वो तांबे को गलाने का काम कर रहे थे। तो नाम याद रखिएगा कौन कौन सा, असुर, बिरजिया और बिरहोर। ये आदिम जनजाति भी है, आठ आदिम जनजाति झारखंड में। पिछला क्लास आप लोग किए थे, उसमें मैं बताए थे कि जनजाति के बारे में। आठ आदिम जनजाति है। कौन कौन सी आदिम जनजाति है पता है आप लोगों को? सबसे पहले हम लोग एक जनजाति नाम, तो जनजाति झारखंड में है जिसको एसटी शेड्यूल ट्राइब के नाम से भी जाना जाता है, आदिवासी भी जिसको कहते हैं, जिसको जनजाति भी कहते हैं। झारखंड में बत्तीस ऐसी जनजातियां हैं जो यहाँ निवास करती हैं। इन बत्तीस जनजातियों में से आठ ऐसी जनजाति है जो आदिम जनजाति की श्रेणी में है। आज भी वो प्राचीनतम काल से जो चला आ रहा कृषि का जो तरीका है वही कर, उसी तरीके से कृषि करते हैं। मृत्यु दर इनमें ज्यादा होता है जन्म दर की अपेक्षा, कुपोषण बहुत ज्यादा होता है, अशिक्षा बहुत ज्यादा होता है और इनकी जनसंख्या बहुत कम होती है। तो झारखंड में ऐसी आठ आदिम जनजातियां हैं जिनको सूचीबद्ध किया गया है, उसमें ये तीन है, असुर, बिरहोर, बिरजिया।
फिर कोरवा, फिर सबर, सौरिया पहाड़िया, माल पहाड़िया और परहिया। आठ ऐसी आदिम जनजाति है जो झारखंड में और यहाँ से भी एग्ज़ाम में क्वेश्चन पूछा जाता है। आप लोग को याद करा दिया जाएगा। फ़िलहाल आप लोग तीन याद कीजिए। कौन सा? असुर, बिरजिया, बिरहोर। ये तीन याद हो गया? पाँच का टेंशन हम लोग आगे लेंगे। सौरिया पहाड़िया, माल पहाड़िया याद करिए, पाँच हो गया। हो गया ना पाँच? बाकी का तीन आगे पढ़ेंगे। एक और पढ़ लीजिए, सबर। कितना हो गया? छ फिर एक और जान लीजिए, कुरवा। सात। एक और जान लीजिए, परहिया। बिल्कुल आठ। हो गया आठ? याद हो गया आठ? नहीं याद हुआ। कितना याद हुआ आप बताइए? दो? बताइए। असुर, बिरजिया, बिरहोर, सबर, सौरिया पहाड़िया, माल पहाड़िया, कोरवा, परहिया। आठ आदिम जनजाति है, तीन आपको दिख रहा है और ये प्राचीनतम जनजाति पढ़ क्या रहे हैं? ताम्र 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 पाषाण काल, उस समय ताम्र युग। तो इस समय में असुर, बिरजिया, बिरहोर जनजाति जो थे, ये तांबा गलाने का काम कर रहे थे, तांबा को गला रहे थे। झारखंड में तांबे की कुल्हाड़ी प्राप्त हुई है। क्या मिला है? कुल्हाड़ी। और ये किस चीज़ का बना हुआ है? तांबे का बना हुआ है। ये झारखंड से मिला है। हजारीबाग के बाहर गंडा से उनचास तांबे की खानों के अवशेष प्राप्त हुए हैं। हजारीबाग में एक जगह है, बाहर गंडा। यहाँ से हम लोगों को उनचास तांबे का खान पता चलता है कि प्राचीनतम काल में यहाँ पर तांबे का खान हुआ करता था। हजारीबाग के एक जगह से हम लोग को मिला है, बाहर गंडा से। अब हम लोग कांस्य युग के बारे में जानेंगे। देखिए, ये जो कांस्य युग है ना, ये सिंधु घाटी सभ्यता का काल था ये। उसी समय ना कांस्य युग उसको कहते हैं। बहुत ज़्यादा साक्ष्य झारखंड से नहीं मिला तो आप लोग बच गए पढ़ने से, ठीक है? तो यहाँ से बहुत कुछ नहीं पढ़ना है। कांस्य युग तीन हज़ार ईसा पूर्व से दो हज़ार ईसा पूर्व के बीच का था। कांसा का बनाने का काम यहाँ चल रहा था, क्योंकि कुछ ऐसी जनजातियाँ थी जो मिश्र धातु बना रहे थे, कांसा बना रहे थे और ये प्रयोग में भी ला रहे थे। इसमें असुर और बिरजिया जनजाति जो है वो शामिल है। तो बिरजिया के बारे में इसके पहले भी पढ़े हैं, बिरहोर भी पढ़े थे। पता है बिरहोर को क्या कहते हैं? जंगल का आदमी। यहाँ से क्वेश्चन पूछा गया है, बिरहोर को जंगल का आदमी कहते हैं। कुछ विशेषता बताते हैं जनजाति का, बहुत अनोखा विशेषता है। इन ये जो बिरहोर जनजाति है ना, ये अपने बोंगा को, बोंगा किसको बोलते हैं? हाँ, भगवान को। ये अपने बोंगा पे को अपने पेटी रहता है उनके पास, उसी पेटी में लेकर के अपने देवता को लेकर के घूमते हैं। तो ये बिरहोर जनजाति की विशेषता है, बोंगा पेटी अपने साथ लिए चलते हैं। जानते हैं क्यों? क्योंकि ये जो बिरहोर होते हैं ना, ये घूमंतु जनजाति होते हैं। आज यहाँ कल वहाँ ये घूमते हैं और इनको जंगलों में रहना बहुत पसंद है, इसीलिए इनको क्या कहते हैं? जंगल का आदमी कहते हैं। क्या बोल रहे हैं?
हाँ बंदर भी ना शायद। ये बिरहोर जनजाति है। ये ज़्यादातर जंगलों में इनको रहना पसंद है। और बताइए, मान लीजिए कि एक सरना में अगर ये पूजा करना शुरू कर देते, कोई मंदिर ही बना के पूजा करते हैं तो आज यहाँ है, कल वहाँ है तो इनका मंदिर कहाँ है? वो तो पूजा भी नहीं हो पाएगा। तो फिर अपने बोंगा को पेटी में लेकर के, बोंगा पेटी अपने साथ साथ ले, अपने अपने देवता को अपने साथ साथ लेकर के चलते हैं। जब मन हुआ पूजा कर लिए, फिर रख लिए अपने पास। और एक और विशेषता है इनका इनका जो गाँव होता है ना, उस गाँव को क्या कहते हैं? टंडा। बिरहोर के गाँव को कहते हैं टंडा। और जानते कितने लोग, कितने घर होते हैं उसमें? पाँच से छह घर होगा। पाँच छह घर को ही इनका गाँव हो गया, पाँच छह घर का ही गाँव हो गया। उस गाँव को कहते हैं टंडा। और इनमें टंडा में जो झोपड़ी बना होता है, उस झोपड़ी को कहते हैं कुंबा। क्या बोलते हैं? कुंबा कहा जाता है। शंकु के आकार का होता है और गुंगू पत्ता का बना होता है। गंगू पत्ता आप लोग देखे हैं? नहीं देखे हैं। गंगू पत्ता भी नहीं देखे हैं। चलिए नोट कीजिए, सब आपको अभी दिखाएँगे, सब बोलते हैं उसको ये करने के लिए। गुंगू पत्ता होता है, एक बड़ा सा पत्ता जो होता है बड़ा बड़ा साइज़ का यहाँ पर उस पर अक्सर लोग पत्तल खाना वाना भी खाते हैं, उससे झोपड़ी बनाया जाता है। हाँ हाँ उस, अब रेड होता है कि नहीं, ग्रीन होता है। हाँ अक्सर उसका टोपी भी बनता है और माला वाला भी बनता है, क्योंकि अमित अमित शाह आए थे यहाँ पर आ, कुछ दिन पहले सरायकेला खरसावां में। नहीं आया था, भाषण वाषण भी दिए थे, कुछ महीना पहले ही आए थे। तो उस समय में उनको पत्ता का माला पहनाया गया था बड़ा बड़ा तो वही गंगू पत्ता था और उससे झोपड़ी बनाने का भी काम किया जाता है। तो ये कुंबा बनाया जाता है और ये कुंबा बनाया जाता कौन है? तो बिरहोर की लड़कियाँ बनाती है, कुंवारी लड़कियाँ ही कुंबा बनाती हैं। और ये कुंबा जो होता है, इसकी विशेषता है कि इसमें पानी नहीं चुएगा, बरसात के दिनों में पानी नहीं चुएगा। और जिस लड़की के द्वारा कुंबा बनाया गया, अगर उसमें से पानी चू गया तो उस लड़की से कोई विवाह नहीं करता है। ये भी नियम है, उसकी शादी नहीं होएगी। और नियम ऐसा है कि कभी भी आज तक इस कुंबे से पानी नहीं टपका है। लड़कियाँ इस तरीके से कुंबा बनाती हैं, झोपड़ियाँ बनाती हैं कि कभी पानी चुआ भी नहीं है। और चू जाएगा तो उससे वैसी लड़कियों से शादी नहीं किया जाता है। तो ये बिरहोर है। और बिरहोर से अक्सर क्वेश्चन आता है, जंगल का आदमी निम्न में से किस जनजाति को कहा जाता है? तो बिरहोर को कहा जाता है। ये घुमंतु जनजाति है। शिकारी होते हैं और खाद्य संग्राहक होते हैं, वो चुन के खाते हैं। एक जगह से दूसरे जगह आ रहे हैं, जा रहे हैं। कृषि इनके बस का है नहीं, ये जंगलों के उत्पाद को चुन करके खा रहे हैं, बाज़ार में बेच रहे हैं, तो इनका यही काम है। शिकारी होते हैं, शिकार करके ये जीवन यापन करते हैं। तो ये बिरहोर के बारे में, अब बिरजिया भी है, तो हम लोग एक एक करके सब जनजाति के बारे में पढ़ेंगे। लेकिन आप देखिए इतिहास की शुरुआत में आप इन सब का नाम पढ़ रहे हैं, तो याद रखिएगा कि शुरुआत में हम लोग किसका किसका नाम पढ़े थे, क्योंकि हर जनजाति के बाहर से आने का अपना एक तरीका साक्ष्य है, चाहे उरांव हो या फिर मुंडा हो या संथाल हो, सभी कहीं ना कहीं से आकर के झारखंड में बसे हैं।
लेकिन बसने का क्रम अलग अलग है। उस क्रम को भी इतिहास में आप पढ़िएगा, झारखंड के इतिहास में उस क्रम को भी पढ़ना है। अच्छा प्रियंका उरांव जी, आप बोल रहे हो कि आपने देखा है आपके गांव में है, पत्तल भी बनाया जाता है। बिल्कुल राजेश उरांव जी, गुड इवनिंग। चलिए, यहाँ पर कांस्य युग के बारे में हम लोग जान रहे थे, तो इस बहुत अधिक साक्ष्य कांस्य युग के मिले नहीं है, तो यहाँ से आप लोगों को कुछ पढ़ना नहीं है। अब हम लोग लौह युग के बारे में जानेंगे। वो लोहे का जो हम लोगों को जानकारी मिला ना, कब से मिला, तो ये हम लोगों को जानकारी मिला है, हाँ, ये हम लोगों को जब वैदिक पीरियड आ रहा था उस समय में 2000 ईस्वी से लेकर के 1000 ईसा पूर्व, ईसा पूर्व के 2000 ईसा पूर्व से 1000 ईसा पूर्व के बीच। झारखंड का लोहा उत्कृष्ट प्रकार का, बहुत अच्छा लोहा। कहाँ लोहा मिलता है झारखंड में? हाँ बिल्कुल सही, पश्चिमी सिंहभूम में। तांबा पढ़े थे कहाँ? पूर्वी सिंहभूम में घाटशिला। पश्चिमी सिंहभूम में यहाँ पर पढ़े आप क्या? लोहा। नोआमुंडी की खान जो है लोहा के लिए, चिरिया की खान लोहा के लिए। ये तो आप लोग का एकदम बेसिक यूं ही क्लियर हो जाएगा कि कौन सा खनिज कहाँ मिल रहा है। याद करने वाला चीज है खान का नाम, कि बगड़ू का पहाड़ किस खनिज के लिए है, बादम का पहाड़ किस खनिज के लिए है, तो नरवा का पहाड़ किस खनिज के लिए है। इस तरीके के पहाड़ का नाम या खान का नाम याद रखना है, और यही टफ हो जाता है, यहीं से क्वेश्चन पूछेगा तो आपके लिए टफ हो जाएगा। तो लेकिन एक एक करके हम लोग सब जान लेंगे। इतना तो आप लोग जान लिए कि लोहा कहाँ मिल रहा है। लोहा ये पश्चिमी सिंहभूम में मिल रहा है, झारखंड का ये वाला एरिया पश्चिमी सिंहभूम का कहलाता है। कौन से प्रमंडल में आता है ये? हाँ ये हाँ बिल्कुल, पिछले क्लास में पढ़े तो कोल्हान प्रमंडल, आप नहीं आए थे उस दिन। कोल्हान प्रमंडल में आप लोग पढ़े हैं? कोल्हान प्रमंडल में पश्चिमी सिंहभूम, पूर्वी सिंहभूम और सरायकेला खरसावां जो है ये आता है। तो यहाँ पे उत्कृष्ट प्रकार का लोहा, और आप आज भी बिटुमी, ये बिटुमिन हेमेटाइट, हेमेटाइट प्रकार का यहाँ पर लोहा मिलता है। बिटुमिनस तो कोयला का प्रकार है ना, तो हेमेटाइट प्रकार का यहाँ पर लोहा मिल, हेमेटाइट लोहा का प्रकार है ना, हम बहुत कंफ्यूज रहते हैं। हेमेटाइट प्रकार का लोहा मिलता है जिसमें सड़सठ से मतलब चौसठ, पैंसठ, सड़सठ, सड़सठ प्रतिशत तक इसमें लोहा अयस्क मिलते हैं। तो लोहा यहाँ से अच्छा सा लोहा मिलता है। तो ये आपको पश्चिमी सिंहभूम में और यहाँ पर अच्छे किस्म का लोहा मिल रहा था, इसीलिए लोहा युग जो था यहाँ भी था। झारखंड का लोहा उत्कृष्ट प्रकार का। लोहे का व्यापार यहाँ से मेसोपोटामिया तक होता था, और झारखंड में लोहा युग का आरंभ असुरों के द्वारा किया गया था। असुर के बारे में एक और जानकारी, ये जो असुर जनजाति हैं ये सबसे प्राचीन जनजाति, झारखंड की सबसे प्राचीन जनजाति असुर। इनका काम क्या है? लोहा गलाना।
लोहा गला करके औज़ार बनाना, ये असुर जनजाति का काम है। किस काल में सबसे पहले इनका नाम पढ़े आप लोग? नौ पाषाण काल। और उसके बाद जब जब धातु का नाम आएगा तो असुर नाम आएगा ही आएगा। इनका काम ही है धातु से बना, औज़ार बनाना। चलिए, अब आगे हम लोग बढ़ते हैं। अब हम लोग धार्मिक एक एक भाग आपने खत्म कर लिया। अब हम लोग दूसरे भाग में आते हैं। यहाँ तक किसी तरह का कोई दिक्कत? कुछ भी समझने में कहीं कोई दिक्कत? आपको बताती हूँ, रिकॉर्ड है, किताब खोल के पढ़िएगा, कुछ समझ में नहीं आएगा पहले। अब जाकर के पढ़िएगा, देखिए कितने अच्छे से समझ में आता है। कहीं कोई दिक्कत नहीं होगी। लेकिन आप पढ़िएगा किताब डायरेक्ट तो कहीं कुछ समझ में नहीं लेकिन सब हौच पौच ये वो, क्या पढ़े, क्या छोड़े, सब एक ही जैसा लगेगा कुछ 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 आप उसमें से सेलेक्ट नहीं कर पाएँगे। अब कोई दिक्कत नहीं होगी। आप इसको लिख करके रख लीजिए और ट्राई भी कीजिए। आप कोई किताब पढ़ लीजिए, सब एक ही जैसा लगेगा और सब लगेगा कि सब पढ़ा हुआ है मेरा। ठीक है? अब कहीं से दिक्कत नहीं होने वाली है। अब हम लोग आते हैं धार्मिक आंदोलन में। धार्मिक आंदोलन में आपको बौद्ध धर्म और जैन धर्म पढ़ना है। बहुत आसान। पढ़ना क्या है आपको पता है? सिर्फ़ उतना ही जगह कुछ गाँव का नाम आपको पढ़ना है, जहाँ से आपको कुछ अवशेष मिले बौद्ध धर्म से। वही चीज़ आपको पढ़ना। अच्छा ये बौद्ध धर्म के संस्थापक कौन थे? गौतम बुद्ध थे। उनके पिताजी का नाम क्या था? शुद्धोधन। माता का नाम? महामाया। और गौतम बुद्ध को ज्ञान की प्राप्ति कहाँ हुई थी? ज्ञान की प्राप्ति। हाँ पीपल के वृक्ष के नीचे कहाँ पर? बोध गया में, बिल्कुल। बोध गया में इनको ज्ञान की प्राप्ति हुई थी। और पहला उपदेश इन्होंने कहाँ दिया था? सारनाथ में दिया था। और उसके बाद इनको निर्वाण की प्राप्ति कहाँ हुई? मोक्ष कहाँ मिला? मृत्यु कहाँ हुई इनकी? कुशीनगर में। कौन से राज्य में आता है कुशीनगर? उत्तर प्रदेश में। सारनाथ का पुराना नाम आपको पता है क्या बोलते हैं सारनाथ को? सारनाथ का एक और पुराना नाम ऋषि पत्तनम कहा जाता था सारनाथ को। चलिए तो बौद्ध धर्म से संबंधित कुछ जानकारी देखिए। धार्मिक आंदोलन में हम लोग ये भी जानेंगे, ऋग्वेद से शुरू करते हैं। ऋग्वैदिक काल का बहुत ज़्यादा साक्ष्य आप लोगों को झारखंड के बारे में नहीं मिलता। कुछ भी आपको जो उतनी जानकारी आपको ऋग्वैदिक काल में नहीं मिलती है। फिर हम लोग उत्तर वैदिक काल में भी आते हैं तो बहुत कुछ हम लोगों को जानकारी नहीं मिलती है, लेकिन जैन धर्म का प्रचार प्रसार झारखंड में हुआ था। और आपको पता है, बौद्ध धर्म से पुराना है जैन धर्म। चौबीसवें तीर्थंकर जो महावीर हैं, वो बुद्ध के, गौतम बुद्ध के आसपास थे। इसके पहले तेईस तीर्थंकर कितना साल पहले का ये था? तो जैन धर्म ये सबसे पुराना था, बौद्ध से भी पुराना था जैन धर्म। और जैन धर्म के लिए तो पूरा मक्का ही है झारखंड का गिरिडीह।
गिरिडीह में कौन सा पहाड़ है? पारसनाथ का पहाड़। और उस पारसनाथ का पहाड़ को जैन का मक्का कहा जाता है। इसीलिए तो कितना विवादित था अभी कुछ दिन पहले। उस पारसनाथ वो पारसनाथ का पहाड़ लग रहा था कि पूरे भारत और विश्व का जैन सब यहीं पर पहुँच गए हैं। कितना बड़ा आंदोलन हो रहा था उस जैन धर्म का। और शिखर जी को मतलब उस उस पर्वत को शिखर जी के नाम से भी जाना जाता है। हाँ सम्मेद शिखर भी कहा जाता है। और अलग अलग नाम है। और जैन धर्म से रिलेटेड अब कौन कौन सा जगह है और ये आप लोग पढ़िएगा। और जैन धर्म के साक्ष्य आपको झारखंड में मिले हैं। केंद्र हुआ करता था धनबाद। जैन धर्म का केंद्र धनबाद। देखिए, जैन धर्म का झारखंड में प्रसार का काल था आठवीं सदी ईसा पूर्व। उस समय से जैन धर्म आपको झारखंड में जानकारी है। जैन धर्म का संपूर्ण झारखंड में प्रसार हुआ और कुछ जैन स्थल के बारे में हम लोग जानते हैं। तो सबसे पहले हम लोग जानेंगे गिरिडीह के बारे में। किसके बारे में? गिरिडीह। गिरिडीह झारखंड का हजारीबाग और कोडरमा के पास स्थित है गिरिडीह। बोकारो के साथ भी सीमा लगा रहे हैं। देवघर के साथ लगाता है क्या सीमा गिरिडीह? नहीं। नहीं लगाता है। मेरे को तो लग रहा है कि लगाता है देवघर के साथ। लगाता है ना? देखिए, गिरिडीह का सीमा क्या देवघर के साथ लगता है? अच्छा गिरिडीह के बाद कौन सा जिला है? सबसे पहले यहाँ कौन सा जिला? गढ़वा। फिर उसके बाद पलामू, फिर चतरा, फिर हजारीबाग, फिर कोडरमा, फिर गिरिडीह, फिर देवघर। देखिए सीमा लगा रहा है देवघर, फिर देवघर, फिर उसके बाद देव दुमका, फिर उसके बाद गोड्डा और फिर साहेबगंज। यही है ना सीरीज़ जिला का। हाँ देवघर के साथ भी लगता है गिरिडीह, ठीक है? तो देवघर के साथ भी गिरिडीह अपनी सीमा को लगाता है, लेकिन मामला यहाँ यह है कि आखिर गिरिडीह का कौन सा ऐसा जगह जो जैन धर्म से, गिरिडीह में भी एक पारसनाथ का पहाड़ है। इसकी ऊंचाई से क्वेश्चन एग्ज़ाम में अक्सर पूछता है, कितना ऊंचाई है? तेरह सौ पैंसठ मीटर इसकी ऊंचाई है। पारसनाथ का पहाड़ जो है, जैनियों का तेईसवें तीर्थंकर जिनका नाम था पार्श्वनाथ, इनके निर्माण की यहाँ प्राप्ति हुई, इनको निर्माण मिला था यहाँ पर इसी इन्हीं के नाम पर, और ये समय था आठवीं शताब्दी ईसा पूर्व का। और इसके पहले भी जैन, जैनियों का को यहाँ पर और भी बीस, लगभग बीस जैन, जैनियों का ये निर्माण स्थल है पारसनाथ, लेकिन पारसनाथ का पहाड़। लेकिन चूँकि तेईसवें तीर्थंकर जो पार्श्वनाथ थे, उनके नाम पर ये जगह का नाम पड़ गया, पारसनाथ का पहाड़। अब हम लोग जानेंगे मानभूम के बारे में। मानभूम का नाम आप लोग सुने थे पहले?
मानभूम। देखिए, इस मानभूम में ये हजारीबाग का कुछ एरिया और कुछ धनबाद का एरिया इसके अंतर्गत आ जाता है। अब ये मानभूम के नाम से नहीं है, अब अलग अलग जिला बन गया। हजारीबाग एक अलग जिला बन गया, धनबाद एक अलग जिला बन गया, कुछ दोनों के एरिया को मिला करके उसको मानभूम के नाम से हम लोग जानते थे। अब मानभूम में एक राजवंश था जिनका नाम मानभूम का मानवंश, उसके बारे में आप लोग को आगे पढ़ना है, ठीक है। हजारीबाग के बारे में हर जज अलग अलग राजवंशों के बारे में भी आगे हम लोग जानेंगे, लेकिन मानभूम के बारे में हम लोग जाने, जैन सभ्यता संस्कृति का ये केंद्र था धनबाद। और ये मुख्य स्थल यहाँ पर कौन कौन से थे जो जैनियों का स्थल था, याद रखिएगा, बड़म, बलरामपुर, कर्रा, परा, कतरास, पकबीरा, तुईसामा, देवली, पवनपुर, पलमा और अरसा। ये मानभूम का क्षेत्र है। या होना चाहिए कि पहली बार आप सुन रहे हो, आज पहली बार सुन रहे हैं, आगे आने वाले समय में ये ध्यान होना चाहिए, हाँ ये सुना हुआ है कहीं पर, ये हमने सुना है, ये वर्ड आपसे अनजाना नहीं है। कौन कौन सा जगह है? बड़म, बलरामपुर, कर्रा, परा, कतरास, कतरास तो नाम सुने होंगे, पकबीरा, तुईसामा, देवली, पवनपुर, पलमा, अरसा, ये छोटे छोटे अलग अलग भाग हैं। और ये जैन धर्म के केंद्र थे, यहाँ जैनियों का स्थल था। एक नाम याद रखिएगा, दो नाम दो जगह पढ़ लिए, एक मानभूम पढ़ लिए और एक गिरिडीह पढ़ लिए। जैन का गिरिडीह में पारसनाथ के बारे में पढ़े, मानभूम में कुछ जगह पढ़े जो जैनियों का केंद्र था। ये पढ़े ना आप लोग, इतना ही पढ़े आप लोग, और तो कुछ ज्यादा जानकारी आप लोग लिए नहीं। अब कुछ एक दो गांव का नाम याद रख लीजिएगा। पलामू में एक गांव है हनुमाड़ गांव, क्या नाम रखेंगे? हनुमाड़ गांव। और याद रखिएगा ये कौन सा, किसका स्थल है? जैनियों का स्थल है। तो हनुमाड़ गांव किस धर्म से संबंधित है? जैन धर्म से संबंधित है। यहाँ पर जैन पूजा स्थल है हनुमाड़ गांव में। और हनुमाड़ गांव कौन किस जिला में है? तो पलामू में। यहाँ पर पलामू है, यहाँ पर कौन सा गांव? हनुमाड़ गांव। किस धर्म से संबंधित? जैन धर्म से। यहाँ पर जैनियों का पूजा स्थल है। याद रहेगा ना हनुमाड़ गांव? जिला याद रहेगा कहाँ पर है, धर्म याद रहेगा कौन सा धर्म, बस इतना ही जानना है। अब हम लोग सिंहभूम में आते हैं। सिंहभूम में यहाँ पर आइएगा पश्चिमी सिंहभूम में, तो यहाँ पर सराक नामक एक जाति हुआ करता था और ये प्राचीनतम जैन धर्म से संबंधित है। आरंभिक जैन हुआ करते थे यहाँ पर और उसको सराक कहा जाता था। ऐसे सिंहभूम कहा जा रहा है तो ये सब एरिया ले लीजिएगा, कोई एक एरिया नहीं है। तो सिंहभूम के क्षेत्र में सरायकेला भी ले लीजिए, पूर्वी सिंहभूम भी, पश्चिमी सिंहभूम भी। यहाँ पर आरंभिक जैन हुआ करते थे। उस आरंभिक जैन को क्या कहते थे?
सराक। क्या बोलते थे? सराक कहते थे। इनके ये गृहस्थ या फिर ये जैन श्रावक थे या सराक थे, इन ये गृहस्थ जीवन जिए रहे थे। ऐसा नहीं था कि ये जंगलों में चले गए हैं, तपस्या कर रहे हैं, ऐसा नहीं। अपने परिवार, घर परिवार के साथ रह रहे हैं और जैन धर्म को इन्होंने अपनाया है और ये गृहस्थ जीवन जी रहे हैं, लेकिन शाम होने के बाद, सूर्यास्त होने के बाद ये अन्न जल ग्रहण, अन्न ग्रहण नहीं करते थे। आपको पता है जैनियों के बारे में ये लोग जैन का दो मत है, दिगंबर और श्वेतांबर हुआ करते हैं। दिगंबर और श्वेतांबर बहुत कठिन धर्म है ये, मालूम है आप लोगों को इनका रीति रिवाज? हाँ हाँ, ये लोग बहुत सारा चीज नहीं खाते हैं, तो केवल ये इतना ही नहीं, प्याज लहसुन तो बहुत बड़ा चीज हो गया, नॉनवेज तो असंभव है, देखना भी इन लोगों के लिए पाप है। हाँ, अब आधुनिक काल में तो कुछ भी मतलब संभव है, कोई भी कुछ भी खा सकता है। आयुष अभी थाईलैंड से कॉकरोच और क्या क्या खा के आया है ना उधर से, बेटा मेरा खाने के लिए तो <laughs> हाँ कुछ कुछ खा के आया, क्रिस क्या क्या पता नहीं, लेकिन नहीं खा, हिंदू थोड़ी ना ये सब खाते हैं, हम लोग नहीं खाते हैं। ये लोग भी मांसाहारी भी तो नहीं है, लहसुन प्याज तो नहीं खाएँगे, और शाकाहार सब्जी में भी बहुत सारा चीज नहीं खा, अहिं अहिंसक होते हैं, हिंसा एकदम नहीं, यहाँ तक कि मुँह पे ऐसा बाँध के रखेंगे कि वायु से भी कुछ ऐसा ना हो कि अंदर कुछ प्रवेश कर जाए, कोई छोटा मोटा कीड़ा भी। शाम होते नहीं खाएँगे, पहले तो लाइट वेट रहता है, ऐसा नहीं कि कहीं खाना में कोई कीड़ा गिर जाए और हम लोग खा लें उसको, वैसा। तो शाम के बाद भी ये लोग सूर्यास्त के बाद ये लोग भोजन नहीं करते थे। और ये श्रावक होते थे और किधर रह रहे हैं, सिंहभूम के तरफ इनका रहना होता था। इतना ही आपको पढ़ना है जैन धर्म से, बस खत्म। हाँ क्या चीज? और पता है जैन से संबंधित मैंने इनको लोगों को कभी कभी देख, संलेखना विधि से ये लोग प्राण त्यागते हैं। संलेखना विधि जैन धर्म में ही है। चंद्रगुप्त मौर्य के बारे में नाम सुने हैं आप लोग? वो जैन धर्म मानते थे और श्रवण बेलगोला में संलेखना विधि से इन्होंने अपना प्राण को त्यागा था। संलेखना विधि पता है क्या होता है? वो क्या करेंगे, एक रूम में पैक हो जाएँगे और बिना अन्न जल ग्रहण किए बस ऐसे ही तपस्या में लीन हो जाएँगे। बिना खाए पिए लोग कितना दिन जिंदा रहेगा, आज नहीं तो कल मृत्यु हो ही जाएगी, तो मृत्यु को प्राप्त हो गए। उसी विधि को कहते हैं संलेखना विधि। इसी विधि से चंद्रगुप्त मौर्य ने श्रवण बेलगोला में अपने प्राण को त्यागा था। तो अक्सर ये लोग भी ऐसा करते हैं संलेखना विधि, लेकिन इसमें रोक लगा दिया गया था संलेखना विधि। खाना ये लोग कैसे खाते हैं, कोई प्लेट व्लेट में नहीं, हाथ जैसे खाना आ रहा है हाथ में आ, जो उन लोग के गुरु जी लोग होते हैं, पंडित, हम लोग के यहाँ पंडित लोग का खान पान अलग होता है, हम लोगों के कितना इज्जत से उन लोग को बुलाते हैं, उन लोग को बैठा के दही चूड़ा हम लोग खिलाते हैं। उस तरीके से ये लोग भी अपने गुरु जी को बुलाते हैं। जाकर वीडियो देखिएगा इनका कैसे ये लोग अपने गुरु, और इनके गुरु जी को खाना ऐसे हाथ में आता है और ऐसे खा रहे हैं, पानी भी आ रहा है हाथ में पी रहे हैं, चाय भी और ऐसे पी रहे हैं, दूध भी आ रहा है ऐसे पी रहे हैं, और कोई भी चीज सब्जी ही दे रहे हैं ऐसे खा रहे हैं, रोटी दे रहे हैं ऐसे खा रहे हैं। हाँ तो फिर भी पता नहीं कैसे कैसे वो लोग ऐसी हाथी में लेकर के, ठंडा के दिन में कोई वस्त्र नहीं रहा है बॉडी पर। तो ऐसे ही कोई गुरु नहीं ना है हाँ और बाल भी नोच रहे हैं। मतलब शरीर में कि मतलब सारा बाल उनका ऐसे ऐसे बैठ करके वो लोग ऐसे नोचते रहते हैं। महिलाओं या पुरुषों सब यही कर रहे हैं। तो ये कठिन धर्म है, इसी वजह से ये धर्म का प्रसार नहीं हो पाया बहुत ज़्यादा, जितना कि बौद्ध धर्म फला फूला, उतना ये जैन धर्म नहीं फैला। लेकिन झारखंड से आपको इतना ही चीज़ पढ़ना था। क्लियर है? मामूली सा चार पाँच जगह। गिरिडीह पढ़े और क्या पढ़े? मानभूम पढ़े, पलामू का कौन गाँव? हनुमान गाँव और सिंहभूम का सराग के बारे में पढ़े, यही ना पढ़े। याद हो गया यह चीज़? अब देखिए एक दो जगह और भी है जो आपको इससे रिलेटेड पढ़ना है। थोड़ा सा यहाँ छूट गया है, मैं आपको क्लियर करा देता हूँ। झारखंड में एक जगह है इटखोरी, आप लोग नाम सुने हैं? हाँ? हाँ चतरा में कौन सा जगह है? इटखोरी। गए हैं आप लोग इटखोरी? वहाँ कौन क्या क्या देखे हैं बताइए तो इटखोरी जा करके। हाँ? अच्छा आप चतरा से ही हैं। तो यहाँ पे इटखोरी में कौन कौन से धर्म का संगम स्थल है? तीन धर्म ना? वो उनका घर है, आप बता रहे हैं। चलिए, बौद्ध धर्म, जैन धर्म और हिंदू धर्म, ये तीनों का ये संगम स्थल है। और हिंदू, आप वहाँ जाइएगा तो जैन स्थल भी है, जैनियों का तपस्या का वो जगह रहा है इटखोरी में। हिंदू धर्म में भद्रकाली माता का मंदिर है और बौद्ध धर्म का भी है, ये कोठेश्वर स्तूप आपको वहाँ पर मिल जाएगा। सहस्र शिवलिंगी मिल जाएगा, माता भद्रकाली का मंदिर है और जैन स्थल भी है। तो ये तीनों, तो ये जैनियों में ये भी आ जाता है इटखोरी, वहाँ भी जैनी जाते हैं। एक जगह है चतरा में कोलुआ पहाड़ है ना, हाँ आपके घर के पास है कोलुआ पहाड़। ये ये कोलुआ पहाड़ जो है ये भी तीनों धर्मों का स्थल है, हिंदू धर्म, जैन धर्म और बौद्ध धर्म, तीनों धर्म का स्थल है कोलुआ पहाड़। याद रखिएगा, दो नाम याद रखिएगा, तीनों धर्मों का स्थल, हिंदू, बौद्ध, जैन, कोलुआ और इटखोरी। याद रहेगा ये चीज? बस इतना ही पढ़ना था। अब हम लोग बौद्ध धर्म के तरफ़ आते हैं। बौद्ध धर्म, बौद्ध धर्म का प्रसार झारखंड में भी हुआ था। अब झारखंड में क्या बुद्ध जो थे, इन्होंने इनका मूर्ति मिला है बहुत अलग अलग जगह से। जैसे इटखोरी तो आप पढ़ ही लिए, कोलुआ भी आप जान ही लिए कि यहाँ भी बौद्ध धर्म से, यहाँ से मूर्तियाँ मिली हैं। यहाँ पर रांची जो है इसको जलप्रपातों का शहर कहा जाता है, बहुत सारा जलप्रपात मिलेगा। गौतम धरा जलप्रपात है ना, नाम सुने हैं? पिकनिक गए तो नहीं गए हैं? कोई गया आप लोग जोन्हा जलप्रपात गए हैं? आप गए हैं? उसी को गौतम धरा जलप्रपात भी कहते हैं। जोन्हा जलप्रपात, इसको क्या कहते हैं? गौतम धरा जलप्रपात के नाम से कहते हैं। दोनों नाम एक ही है। क्वेश्चन आएगा, कौन सी नदी पर बना हुआ है गौतम धरा जलप्रपात?
जोन्हा जोन्हा जलप्रपात? राढ़ू नदी पर बना हुआ जलप्रपात है। कौन सा नदी? राढ़ू नदी। आप लोग जान रही तो बेसिक है, आप लोग जान जाइएगा एक एक करके। अभी तो शुरुआत हो रही है। गौतम धरा इसलिए बोल रहे हैं गौतम। गौतम किसका नाम था? बुद्ध का नाम था। यहाँ से बुद्ध के मूर्तियाँ मिली हैं, इसीलिए इस जलप्रपात को भी गौतम धरा के नाम से जाना था। गौतम धरा जलप्रपात। ठीक है? अब देखिए, बौद्ध धर्म बौद्ध धर्म का प्रसार झारखंड में भी हुआ। झारखंड बौद्ध धर्म से अछूता नहीं था। बौद्ध की मूर्तियाँ मिली हैं, यहाँ बुद्ध स्मारक मिला है, बौद्ध के अवशेष मिले हैं। बुद्ध जब को जब ज्ञान की प्राप्ति हुई बोध गया में, पीपल वृक्ष के नीचे, किस नदी के तट पर?
फल्गु या निरंजना
हाँ फल्गु, उसकी धारा है निरंजना। तो इस नदी के तट पर पीपल वृक्ष के नीचे इनको ज्ञान की प्राप्ति हुई बुद्ध को। और यहाँ से जब ज्ञान की प्राप्ति के बाद झारखंड में बौद्ध धर्म का प्रवेश हुआ। कितनी वर्ष के थे जब इनको ज्ञान की प्राप्ति हुई गौतम बुद्ध? पैंतीस साल की अवस्था में इनको ज्ञान की प्राप्ति हुई। घर ये कब छोड़े? कितने साल की उम्र में इन्होंने घर छोड़ दिया? हाँ? उनतीस, आप लोग का उम्र कितना हो गया? आप उनतीस साल देखे, उनतीस साल में घर त्याग दिए थे। आप लोग माता पिता पे बोझ बने हुए हैं। हाँ? कितना साल तक बने रहना है बोझ? और एक दो सरकार जब तक चाहे। चलिए कहिए कि भारत में है आप लोग आप लोग का गुजारा हो जा रहा है। तीस साल, पैंतीस साल तक भी पेरेंट्स जो है आप लोग को टॉलरेट कर लेते हैं। नहीं, बच्चा तैयारी कर रहा है परीक्षा का। हम्म? दुर्भाग्य है, सही में दुर्भाग्य है, लेकिन कोई बात नहीं। आप लोग को समाज बदलना है, आगे आने वाला समय जो है आप लोग के हाथ में ही है। भविष्य देश का आप लोग के पास है तो आप लोग को भविष्य बदलना है। खुद ही इस भ्रष्टाचार में लिप्त नहीं हो जाना है। ये नहीं कि अब भूल जाए उसके बाद कि आप लोगों ने कौन सा दिन देखा है। मेरा एक भाई था, भाई है मतलब एसबीआई में अभी वो ब्रांच मैनेजर है। जब उस तैयारी करता था, हम लोगों के घर के बगल में ही उसके वो भी एक रूम लेकर के तैयारी कर रहा था। तो मौसी का लड़का था, बहुत आया था जब वो पढ़ने के लिए पटना में तो उसको कुछ भी पता नहीं था। कुछ जीके ओके जब हम लोग आपस में डिस्कस करते थे ना तो चुपचाप बैठ के बोर होता था। और उसको लगता था कि पता नहीं हमको हमसे हो पाएगा कि नहीं। बहुत मेहनत किया, बहुत दिन रात एक किया तो वो पहला उसका सिलेक्शन, पहला एग्ज़ाम एसबीआई का बैंक पीओ था, पहला ही एग्ज़ाम मतलब हुआ बहुत सिलेक्शन बहुत के बाद, लेकिन पहला रिज़ल्ट जो फाइनल आया था वो एसबीआई का आया था। उसी दिन हम उससे हम बोले कि देखो जो तुम इतना साल जो मेहनत किए हो उसको भूलना मत। ये बहुत बार ऐसा होता है ना कि बैंक में जब बच्चे चले जाते हैं उसके बाद वो उसी का शिकायत शुरू कर, बहुत टफ काम है, जीवन बर्बाद हो गया बैंक में नौकरी करके। सुने हैं कि नहीं आप लोग किसी के मुँह से? जितना बैंक, वो ये दिन भूल जाता है कि कितना तपस्या के बाद उसको वो नौकरी लगी थी। दिन रात प्रैक्टिस करना, टेस्ट लगाना, ये कोचिंग वो कोचिंग, वो लड़का के यहाँ जाकर के, वो लड़का के यहाँ जाके नोट्स लेना, तब जाकर के उसका सिलेक्शन होता है किसी। आप लोग कितना मुश्किल से नौकरी निकाल रहे हैं, बाद में भ्रष्टाचार में मत लिप्त हो जाइएगा।
नहीं, ये नहीं कि घूस ले रहे हैं, ये कर रहे हैं, वो कर रहे हैं, वो दिन भूल गए जब आप, जब परेशान थे। झारखंड में प्रमुख बौद्ध स्थल कौन सा है? अब देखिए, पलामू का हनुमाड़ गाँव, याद किए थे किसके लिए? जैन धर्म के लिए। यहाँ पे गाँव याद करना है मूर्तिया गाँव। याद रहेगा? भूलिएगा नहीं ना? तो गाँव का नाम क्या है पलामू में? मूर्तिया गाँव। तो मूर्तिया गाँव में बुद्ध की मूर्तियाँ प्राप्त हो रही थी। अनेक बौद्ध अवशेष यहाँ से मिले। तो मूर्तिया गाँव में बुद्ध की मूर्ति मिली और भी बहुत सारा बौद्ध अवशेष मिला। तो वहाँ से तो क्वेश्चन पूछेगा नहीं कि कौन अवशेष मिला। इतना ही पूछेगा कि कौन सा जगह है जो बौद्ध धर्म से संबंधित है। हनुमान गाँव या मूर्तिया गाँव? कौन सा हो जाएगा? मूर्तिया। कौन सा जगह है जो जैन धर्म से संबंधित है? हनुमान गाँव या मूर्तिया गाँव? हनुमान गाँव। तो ऐसे क्वेश्चन आएँगे तो इतना ही याद रखना है। याद रहेगा ना? बस इससे ज़्यादा कुछ भी नहीं है। अब बौद्ध धर्म से संबंधित और भी कुछ कुछ जगह, जैसे कि धनबाद का पिछली बार कुछ कुछ जगह पढ़े थे, कतरास था, पकबीरा था, ये सब था ना? बड़म था, बलरामपुर था, ये सब किसमें पढ़े थे? जैन धर्म से संबंधित। धनबाद का कुछ जगह, बुधपुर बुधपुर दालमी, ये यहाँ पर से बहुत सारा बहुत स्मारक मिला है। बुधपुर दालमी, याद रहेगा? बुधेश्वर, कसाई नदी के तट पर बुधपुर में बुधेश्वर मंदिर स्थित है। ये बौद्ध धर्म से संबंधित है। बुधेश्वर मंदिर बौद्ध धर्म से संबंधित कहाँ पर है? धनबाद में। किस नदी के तट पर? तो कसाई नदी के तट पर बुधेश्वर मंदिर है, बौद्ध धर्म से संबंधित है। याद रहेगा? पलामू का कौन सा गाँव? मूर्तिया गाँव। और धनबाद का बुध, बुधपुर दाल में। याद रहेगा ना? नदी कौन सा? कसाई नदी। मंदिर कौन सा? बुद्धेश्वर मंदिर। याद रहेगा? और कुछ आपको नहीं जानना है। अब जानेंगे हजारीबाग के बारे में। हजारीबाग में बरही बरही का नाम सुने हैं? बिहार से जैसे इंटर करते हैं झारखंड में तो बीच में सबसे पहले बरही पड़ता है और हजारीबाग ज़िले में आता है। बरही जो है, यहाँ पर सूर्य कुंड है। सूरज कुंड के बारे में सुने? गर्म जल कुंड है झारखंड का और पूरे भारत का सबसे गर्म जल कुंड है। अट्ठासी डिग्री लगभग टेम्परेचर यहाँ पर रहता है। और ये यहाँ पर कहा जाता है कि चावल अगर कच्चा डालिएगा तो पक जाता है। यही है ना? तो यही सूर्य कुंड में भी आपको वहाँ से भी बौद्ध बुद्ध की मूर्तियाँ प्राप्त हुई हैं। तो ये भी बौद्ध स्थल हो गया। जहाँ से बुद्ध की मूर्ति मिल गई तो बौद्ध स्थल हो गया। तो बरही का सूर्य कुंड है, ये भी एक बौद्ध स्थल हो गया। खूंटी। खूंटी तो जानते हैं किस वर्ष इसकी स्थापना हुई है? 2007 में खूंटी का स्थापना हुआ। नया बना हुआ जिला है खूंटी। और बहुत सारा जानकारी यहाँ संबंधित, जैसे कि बिरसा मुंडा, जयपाल सिंह मुंडा, सब तो खूंटी से ही संबंधित, निकी प्रधान खूंटी से ही है, अर्जुन मुंडा खूंटी के ही यहाँ के सांसद हैं। तीन, यहाँ से तीन किलोमीटर दूर एक गाँव है बेलवा दाग। एक गाँव पढ़े बुद्ध धर्म से संबंधित मूर्तिया गाँव, एक पढ़े बुधपुर दाल में, एक पढ़े क्या तो बेलवा दाग। और बेलवा दाग किस जिला में आपको मिलेगा? तो ये आपको खूंटी में मिलेगा। यहाँ से बौद्ध टीला मिला है। टीला क्या होता है?
एक उभरा हुआ जगह, पृथ्वी मतलब भूमि में थोड़ा सा उभरा हुआ जगह। और अक्सर इस टीला के नीचे आप लोगों को बहुत सारे ऐसे अवशेष मिलेंगे जिससे कि पुरातात्विक अवशेष, जिससे कि उस काल के बारे में हम लोग को बहुत जानकारी मिलती है। तो ये टीला मिला है और ये किससे बना हुआ टीला है? तो मौर्य काल के ईंटों से बना हुआ टीला है। मौर्य काल में जो ईंट मिलता था उससे मौर्यकालीन ये टीला समझ लीजिए, क्योंकि उसी समय का ईंटा इस्तेमाल किया गया उस टीला को बनाने में। और ये कहाँ से मिला है? तो बेलवा दाग से। और बेलवा दाग कहाँ पर है? तो खूंटी में। और ये किस धर्म से संबंधित है? तो ये बौद्ध धर्म से संबंधित है। जोन्हा जलप्रपात, जोन्हा जलप्रपात अभी बताए ना कहाँ पर है जोन्हा जलप्रपात? रांची में। कौन से नदी पर है? राढ़ू नदी पर। और राढ़ू स्वर्णरेखा की सहायक नदी है। तो जोन्हा जलप्रपात से भी बुद्ध की प्रतिमा प्राप्त हुई है। गौतम धारा जलप्रपात इसी को कहते हैं। यहाँ से भी क्वेश्चन आ सकता है आप लोगों का, ठीक है। गुमला जगह, गुमला में एक जगह गांव का नाम है कोतुंगा ग्राम। कोतुंगा ग्राम, गुमला का कोतुंगा ग्राम याद रहेगा। मूर्तिया गांव कहाँ है? पलामू में। बुधपुर दालमी कहाँ है? धनबाद में। बेलवादा कहाँ पर है? खूंटी में। और कोतुंगा ग्राम कहाँ पर है? गुमला में। और गुमला जो है झारखंड में किस तरफ आपको मिलेगा? यहाँ पर, ठीक है ना, सिमडेगा के ठीक ऊपर ये जो है जगह गुमला का है। और ये किसके साथ सीमा लगा रहा है? छत्तीसगढ़ के साथ सीमा लगा रहा है। यहाँ पर एक गांव है गुतुंगा ग्राम, यहाँ से भी बुद्ध की प्रतिमा मिली। आपको पता है गुमला से एक नदी निकलती है, शंख नदी। शंख नदी का नाम सुने? नहीं। शंख एक नदी है और शंख तो बजाने वाला है ही। एक शंख लेकर के भी आए थे वहां से। हम समुंदर में ऐसे जा रहे थे, एक शंख मिला था तो मैंने ऐसे ही रख लिया याद के लिए। बहुत फ्रेश नहीं था लेकिन फिर भी मैंने रख लिया। दिखाएंगे आप लोगों को। सम बुद्ध की ये जोन्हा जलप्रपात से बुद्ध का और गुमला के कोतुंगा ग्राम से भी आपको बौद्ध प्रतिमा यहाँ प्राप्त हुई। शंख नदी चैनपुर प्रखंड से निकलता है, याद कर लीजिएगा ताकि आगे आपको याद ना करना पड़े। गुमला से ही निकलती है चैनपुर प्रखंड से शंख नदी, दक्षिण की ओर प्रवाहित होती है, झारखंड के दक्षिण में जाती है ये, इतना याद रखें। कहा जाता था प्राचीन काल में इसी शंख नदी में हीरे पाए जाते हैं और इसी हीरा से आकर्षित होकर के अंग्रेज या मुगल या अफगान सब आते थे झारखंड में यहाँ पर आक्रमण करने के लिए। कितना बड़ा इतिहास है एक शंख नदी का। ये यहाँ हीरा पाया जाता है ऐसा माना जाता था और इसी से आकर्षित होकर के सब आता था, यहाँ आक्रमण करता था। तो यहाँ पर एक कोतुंगा ग्राम है जहाँ से बौद्ध प्रतिमा प्राप्त हुआ है। जमशेदपुर, यहाँ पर एक पटम्बा पटमदा ग्राम है, वहां पे भूला स्थान से बुद्ध की अनेक मूर्तियां प्राप्त हुई हैं।
तो आगे हम लोग एक बार पूरा एक जगह पे मैप के माध्यम से सब हम लोग क्लियर कर लेंगे तो रिवीजन हो जाएगा और सारा चीज़ याद हो जाएगा। अशोक के काल में बौद्ध धर्म, अशोक ने बौद्ध धर्म को अपनाया था कलिंग युद्ध के बाद। कलिंग युद्ध के बाद इन्होंने शांति शांति का अपील किया कि शांति बनाए रखना है, शांति की तरफ़, शांति के मार्ग पर चले। तो अशोक काल में जो बौद्ध धर्म था तो ये उनके उपदेश और धर्म प्रचार के लिए इन्होंने रक्षित को नियुक्त किया था। और रक्षित से कहा था कि आप अलग अलग जगह जा करके धर्म, बौद्ध धर्म का प्रचार प्रसार कीजिए। इतना ही जानकारी आपको रखनी है बौद्ध धर्म से संबंधित। और अशोक ने कलिंग अभिलेख संख्या दो में, कलिंग के अभिलेख संख्या दो में जनजातियों को उपदेश देने की बात कही है। अशोक के शिलालेख संख्या तेरह में झारखंड को आठव या आठवीं प्रदेश के अंतर्गत रखा गया है। आठवीं, देखिए, अशोक काल का अभिलेख अभिलेख होता क्या है? मालूम है अभिलेख क्या होता है? हाँ कोई भी हार्ड सरफेस पर लिखे हुए लेख, और अक्सर वो लेख होता क्या था? तो राजा के सम्मान में लिखा हुआ जाने वाला चीज़, जैसे कि प्रयाग प्रशस्ति, समुद्रगुप्त के लिए हरिसेन ने लिखा था, प्रयाग प्रशस्ति। समुद्रगुप्त जो भारत का नेपोलियन उनको कहा जाता था ना तो उनका जितना विजय अभियान था ना, सबको उस प्रयाग प्रशस्ति पे लिखा गया था। तो हम लोगों को उससे समुद्रगुप्त के बारे में बहुत कुछ जानकारी मिलती है। अशोक के बारे में हम लोग को जानकारी इनके अभिलेखों से मिलती है। अलग अलग जगह पर पत्थरों पर लिखे गए थे और ये जानते हैं अभिलेख क्यों लिखा गया था? जो संदेश अशोक अपने प्रजा को देना चाहते थे, उस संदेश को क्या करते थे? अभिलेखों पर लिख देते थे और जगह जगह उसको गड़वा देते थे। ठीक है? तो ये अभिलेख आज भी हम लोगों को मिला हुआ है और उससे हम लोगों को अशोक के काल की जानकारी मिलती है। तो एक अभी अशोक का शिलालेख, शील मतलब क्या होता है? पत्थर। उस पे लिखी गई चौदह बातें, उस चौदह बातों में से जो तेरहवीं बातें थी, उसमें लिखा था कि आठवीं प्रदेश का वर्णन है, आठवीं का नाम लिखा हुआ था, आठवीं, और इसी में झारखंड को लपेट लिया गया मतलब इसके अंतर्गत झारखंड आ गया। ठीक है ना? इसमें और भी जगह आते हैं, लेकिन झारखंड भी इसी प्रदेश में आता था। बंगाल के पाल शासक के समय में, बंगाल में पाल शासक थे, पाल शासकों के समय में बौद्ध धर्म को संरक्षण मिला था। देखिए, आप जब धर्म के बाद, धर्म के बारे में पढ़ेंगे तो अलग अलग जो राजा हुआ करते थे, भले वो धर्म को माने ना माने अलग चीज़ है, लेकिन धर्म का संरक्षण देते थे। बहुत सारे थे जो आजीवक संप्रदाय को संरक्षण दे रहे थे, कुछ बौद्ध को संरक्षण दे रहे थे, कुछ जैनियों को संरक्षण दे रहे थे, तो उनके लिए बिहार बनवा रहे थे, उनके लिए मतलब रुकने का, ठहरने का जगह बनवाते थे। तो जो बंगाल के पाल शासक थे, उन्होंने भी बौद्ध धर्म को संरक्षण दिया और उनके समय में बौद्ध धर्म बहुत ज़्यादा फला फूला।
भाग, ये इसी काल में किसी समय में रजरप्पा का जो छिन्नमस्तिका मंदिर है ना, उसका निर्माण करवाया गया था। छिन्नमस्तिका मंदिर का निर्माण कब करवाया गया था? पाल शासकों के द्वारा करवाया गया था। और छिन्नमस्तिका माता जो है, ये बौद्ध कालीन मतलब बौद्ध धर्म से संबंधित मा, माता है ये। गौण शासक शशांक ने बौद्ध धर्म अच्छा अच्छा कुछ बच्चा बोल रहा है कि पीढ़ी ये क्या नेट का प्रॉब्लम है? ब्लर कर रहा है बफरिंग आ रहा है। नेट तो सही आ रहा है। देखिए, ये जो लिखा हुआ है ना, ये किसी के पिताजी ने नहीं लिखा है, ये मैंने लिखा है, ठीक है ना? ये मेरा लिखा हुआ चीज़ है। लगभग दस किताबों का लिखा हुआ ये निचोड़ है। दस जगह से पंद्रह जगह का ये निचोड़ है, ये सारा चीज़ जो आप देख रहे हो। आपको प्रॉब्लम है पीडीएफ से पढ़ा रहे हैं तो। किसी को कोई दिक्कत? कोई दिक्कत है? आपको ऐसा लग रहा है कि हम पीडीएफ ही हैं तो ही हम पढ़ा पा रहे हैं, नहीं तो हम नहीं पढ़ा पाते। ऐसा है क्या? ऐसा है क्या? अजीब अजीब बात है। ये वैसे लोग इसको, इसके बारे में बोलते हैं ना, जो ये कर नहीं पाते हैं। ये करना बहुत टफ काम है। इसके लिए आपको घंटों बैठना पड़ता है और तब जाकर के ये सारे चीज़ें तैयार होती हैं। क्योंकि और लोगों के बस का बात है नहीं तो लोग कर नहीं पाते, इसलिए क्रिटिसाइज करते हैं। क्रिटिसाइज कर रहे हैं, पीडीएफ से नहीं पढ़ाई है तो तो ये नहीं करिए, वो नहीं करिए, क्योंकि लोग से बन नहीं पाता है। वैसे ही लोग आते हैं। फ़र्स्ट डे से जो भी हम पढ़ाते हैं, इस मेरा पढ़ाने का तरीका ही यही है। पीडीएफ से ही मैं पढ़ाती हूँ। और खास करके इतिहास विषय, मैं नहीं चाहती कि कोई भी टॉपिक, कोई भी वर्ड भी आप लोगों का छूटे, सारा चीज़ क्लियर। अब मैं बता रही हूँ, आप जाकर कोई भी किताब आप उठा लीजिए, झारखंड का कोई भी, झारखंड के किसी भी कोने में कोई चीज़, हर कंटेंट आप लोग का कंठस्थ हो जाएगा। सिर्फ़ एक बार आपको देखने का देरी है, सारा चीज़ यहाँ से क्लियर हो जाएगा। चलिए अब ये सब कंट्रोवर्सी में नहीं पढ़ते, अब आगे हम लोग जानते हैं। देखिए ये पलामू, पलामू के बारे में अभी आप लोग क्या पढ़े? दो गाँव का नाम पढ़े ना पलामू में, एक पढ़े हनुमान और दूसरा क्या पढ़े? मूर्तिया। तो जो हनुमान गाँव है ये किस धर्म से संबंधित है? ये जैन धर्म से संबंधित है। हनुमान गाँव जैन धर्म से संबंधित है। मूर्तिया गाँव ये किस धर्म से संबंधित है? ये बौद्ध धर्म से संबंधित है, ये मूर्तिया गाँव। फिर है कोलुआ का पहाड़, अभी आप लोगों को मैंने बताया कोलुआ पहाड़ कहाँ पर मिलेगा आपको? चतरा में। किस धर्म का है? बौद्ध धर्म, जैन धर्म और हिंदू धर्म, ये तीनों धर्म का स्थल है कोलुआ। कोलेश्वरी माता का मंदिर है, कोलेश्वरी माता का मंदिर इसी कोलुआ पहाड़ पर है। गिरिडीह, गिरिडीह के बारे में आप क्या जाने आप लोग कि यहाँ पर पारसनाथ का पहाड़ है, किस धर्म से संबंधित है? जैन धर्म से। जैनियों का मक्का कहा जाता है इस गिरिडीह को, पारसनाथ को पहाड़ को। धनबाद के बारे में आपने पढ़ा, यहाँ पर बुद्धेश्वर मंदिर है, किस धर्म से संबंधित है? बुद्धेश्वर मंदिर बुद्धपुर दालमी ये जैन, बौद्ध, बुद्ध धर्म से। और धनबाद जैन धर्म का भी स्थल है। जैन धर्म का भी स्थल है और बौद्ध धर्म का भी स्थल है। दोनों का ही स्थल हो गया धनबाद। फिर खूंटी के बारे में आप क्या पढ़े थे? कौन सा गाँव पढ़े थे? बेलवादाग। किस धर्म से संबंधित था? बेलवादाग बौद्ध धर्म से संबंधित था। पश्चिमी सिंह, ये सिंहभूम के बारे में आप क्या पढ़े थे? सराक, जैन धर्म, और ये सूर्यास्त के बाद भोजन नहीं करते हैं, यही पढ़े थे ना? और ये आरंभिक जैन हुआ करते थे। बरही के सूर्य कुंड के बारे में आपने क्या पढ़ा था? बुद्ध धर्म की मूर्तियाँ मिली हैं, बौद्ध की मूर्तियाँ मिली हैं। सूर्य कुंड कहाँ पर है? बरही में, और ये हजारीबाग में आता है। यही पढ़े ना, हो गया खत्म। बौद्ध धर्म और जैन धर्म। कुछ ऐसा जो याद नहीं हुआ हो, कुछ ऐसा जो समझ नहीं आया हो, समझ आ गया? याद हुआ? हाँ? कितना परसेंट याद हुआ होगा ये बताइए। हाँ? नहीं, अब फिर फिर भी फिर भी कुछ भी ऐसा लग रहा है कि आज जानकारी लेकर के जा रहे हैं यहाँ से। नाइन्टी परसेंट आ गया समझ में, याद भी हो गई होगी। ठीक है, नहीं याद हुआ होगा, एक बार बस आज जा करके घर में कोई भी किताब हो, कुछ भी, कोई, लेकिन वो झारखंड का होना चाहिए। अब ऐसा नहीं उत्तराखंड का निकाल लीजिए किताब, झारखंड झारखंड के बुक में ही आपको जो कंटेंट मिलेगा। तो कोई भी किताब एक लीजिए, नोट्स है तो नोट्स देखिए, पीडीएफ आपको मिल जाएगा ग्रुप में, हार्ड कॉपी स्टडी मटेरियल्स आप लोग को मिल जाएगा, पीडीएफ भी मिल जाएगा। हाँ, पीडीएफ दे देंगे, एक बार बस ऐसे स्क्रॉल करके रीड कर लीजिएगा, ठीक है ना? तो बस ये क्लियर हो जाएगा कंटेंट। फिर हाँ, हार्ड कॉपी मिलेगा ऑफलाइन में। चलिए, आप लोग का क्या आप लिख रहे हो? रात में भूखे सो जाते हैं क्या मैम? क्या हुआ? पीडीएफ कहाँ मिलता है मैम? पीडीएफ मिल जाएगा आपको। एक लड़का बोलता है मैम ये <laughs> चलिए, हाँ, अगर आप लोग पीडीएफ वाले ग्रुप में जुड़े हैं तो पीडीएफ आपके पास होगा। अगर आपने धुरीना ऐप पर बैच लिया हुआ है तो धुरीना ऐप पर आप कोर्स लिए हुए हैं तो वो भी आपको पीडीएफ मिला होगा। अगर आप ऑफलाइन क्लासेस में हैं तो आपको हार्ड कॉपी मिलेगा। सारे बैच को मिल गया, सिर्फ आपको इवनिंग वाले बैच में मिलना बचा हुआ है। आप लोग को हार्ड कॉपी स्टडी मटेरियल मिल जाएगा। धुरीना ऐप पर कोर्स लगे हुए हैं, आप उस कोर्स को ले सकते हैं। और आप लोगों के लिए नया ऐप जो है डेवलप हो गया है, तो आप लोगों को उस ऐप पर क्लासेस मिल जाएंगे इवनिंग बैच के, ठीक है। ठीक, तो आज बस इतना ही। तो मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट क्लास में। लेते हैं आपसे विदा। आप लोग के लिए आने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। और चलिए।
फ़ी वी सब है जो आप लोग इस बंद कर दिए। चलो। आ, इस नंबर पे आप संपर्क कर सकते हैं double nine zero five nine one seven five one six. Offline classes में होते हैं रांची में। ऑनलाइन क्लासेस ऐप पर धुरीना ऐप पर। ज़्यादा फ्री में चाहिए तो फ्री के क्लासेस आपको मिल रहे हैं यूट्यूब पर। सब सुविधा अवेलेबल है। अभी आप क्या कर रहे हैं? पैसा पे थोड़ी ना किए हैं और यूट्यूब पर क्लास कर रहे हैं कि नहीं? फ्री क्लासेस मिलेंगे यूट्यूब पे आप लोगों को प्रतिदिन। आज और आप लोगों को कोई प्रश्न? मिलते हैं हम लोग कल फिर से साढ़े पाँच में, आप लोग आ जाइएगा साढ़े पाँच से साढ़े छः में। कितना टाइम हो रहा है? अच्छा चलिए हम लोग अपने समय पे हैं। साढ़े पाँच से साढ़े छः का क्लास आप लोग इसको ज्वाइन कर लीजिएगा। तो आज बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, लेते हैं आपसे विदा, धन्यवाद।